Welcome everyone to my channel. और आज का जो हमारा इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है composite column. तो बेसिकली composite column क्या होता है, जब हमें रिक्वायरमेंट होती है किसी ऐसे जगह पे जहां हमें कॉलम की स्ट्रेंथ ज़्यादा चाहिए होती है, तो हम दो मटेरियल्स को मिला करके एक सिंगल कॉलम में यूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि हमने एक नॉर्मल concrete कॉलम लिया, उसके अंदर हमने क्या किया, इनबिल्ड कर दिया I section के साथ, तो वो हो गया हमारा एक encased, fully encased concrete composite column. Similar way में अगर हम उस concrete कॉलम को हम ये भी कर सकते हैं कि हम क्या करें, एक ट्यूब ले लें जिसके अंदर concrete पूरा फिल कर दें, तो वो हमारा हो जाता है concrete फील्ड ट्यूब। ओके, तो इस तरह से हमारे composite columns होते हैं। तो आइए हम उस बारे में जानते हैं। हमेशा की तरह हमने क्या किया है, एक रिसर्च पेपर उठाया है जिसे, जो कि बेसिकली composite column के ऊपर सारा चीज़ किया हुआ है। तो हम जानते हैं कि composite column होता क्या है और जो ये रिसर्च पेपर है उसको हम पढ़ेंगे कैसे, उससे हम कैसे डिटेल्स निकालेंगे जिससे कि हम fea modelling कर लेंगे। ये भी बेसिकली आप इससे वैलिडेशन भी कर सकते हैं। अगर आपका प्रोजेक्ट composite column के ऊपर है तो आप इस पेपर को यूज़ करके इससे वैलिडेट कर सकते हैं और बाकी के प्रोसेस आगे कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो में आपको ये भी समझ में आएगा कि composite column के साथ हम वर्क कैसे करते हैं अपने ABAQUS में। तो जैसे कि प्रॉपर्टीज़ वगैरह हो तो हमें डालना हो तो हम वो कैसे यूज़ करेंगे, वो सारे इस पेपर में है। तो चलिए, यहाँ बैठे बैठे तो कुछ होने वाला नहीं है, तो मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर ले जाता हूँ, वहाँ पे आपको समझाऊंगा कि ABAQUS यूज़ कैसे करते हैं। तो ये है हमारा वो पेपर जिसका टाइटल है 3D modelling and analysis of encased steel composite column in ABAQUS, और ये कार्तिकेय और दास के द्वारा, मिस्टर दास के द्वारा किया गया है ये रिसर्च पेपर, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हमें ये पेपर क्यों यूज़ किया मैंने, सबसे पहले ये बता दूं आपको, क्योंकि इस पेपर में क्या है, एक तो इनकास्ट हमारा composite column वाला जो फैक्टर था वो, दूसरा क्वेश्चन हमें आता था कि जो हम एक्सपेरिमेंट करके अगर एनालिसिस कर रहे हैं तो उसको ABAQUS में उसके प्रॉपर्टीज़ कैसे यूज़ करें। तो ये दो क्वेश्चन मेनली इसमें आंसर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी और सारे भी आपके क्वेश्चन हैं जो कि इसमें आंसर हैं लगभग, तो आप कंटिन्यू बने रहिए इसके साथ। तो इसमें हमें, जैसे कि मैंने बता रखा है पहले भी कि पेपर को कैसे पढ़ना है, सबसे पहले एब्स्ट्रैक्ट और इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। तो अगर इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा कि पेपर कैसे पढ़ते हैं, क्योंकि मैंने वो पहले एक वीडियो में बता रखा है। अगर आपको जानना है डिटेल्स में तो मैं उसका आई बटन में यहाँ पे दे दूंगा आपको लिंक, आपको मिल जाएगा कि उसको डिटेल में कैसे करना है, आ, कैसे रिसर्च पेपर पढ़ते हैं, ठीक है, की पॉइंट्स क्या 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 हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन वगैरह पढ़ते हैं। तो हमें क्या है ना कि सबसे पहले ये देखने को मिलता है, तो इससे हमें क्या, इस पेपर में हमें सबसे पहले ये देखने को मिलता है कि हमारे पास तीन तरह के composite column होते हैं। जो सबसे पहला वाला हमारा composite column है, इसे हम कहते हैं फुल्ली इनकास्ट। इनकास्ट इनकास्ट का सिंपल मतलब होता है कि किसी चीज़ के अंदर उसको फिल कर देना। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ आई सेक्शन आपको देखने को मिल रहा है, आई सेक्शन क्या है कि concrete के अंदर कम्प्लीटली फिल्ड है, है ना। जैसे इनकास्ट कैसे बोलेंगे तो हमारे शरीर में जो बोन्स है वो मसल के अंदर इनकास्ट है, ठीक है। तो ये फुल्ली इनकास्ट है, मतलब आपको ये स्टील का एक्सपोजर बाहर की तरफ कहीं नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। वेयर एज अगर हम सेकंड एग्जांपल में देखेंगे, ये सेकंड वाले में बी में, तो क्या है कि स्टील का सेक्शन है हमारा जो कि इनकास्ट तो है मगर इसका एक साइड एक्सपोजर क्या है कि बाहर की तरफ है, मतलब एटमॉस्फेयर से एक्सपोजर है, ठीक है। और दो साइड हमें क्या दिख रहा है कि ये concrete का है। तो ये क्या है ना कि ये कम्प्लीटली इनकास्ट नहीं है, ये है पार्शली इनकास्ट, पीईसी कहते हैं इसको। ये एफईसी हो गया, ये पीईसी हो गया। जो हमारा थर्ड है, जो थर्ड हमारा ये वाला डायग्राम है, इसमें क्या है कि ये बाहर से स्टील का ट्यूब है, ठीक है, और उसके अंदर इसमें concrete फील्ड है, ठीक है। तो ये जो स्टील का ट्यूब है, इसे इसके अंदर concrete फील्ड है, तो इसको हम कहते हैं C F T short form में, जिसको हम कहते हैं concrete फील्ड ट्यूब, ठीक है। ट्यूब है जो कि concrete से फील्ड है। तो ये तीन तरह के कंपोजिट कॉलम होते हैं हमारे, जो हम टिपिकली यूज़ करते हैं, ठीक है। केसेस तो और भी बहुत सारे हो सकते हैं। तो इसमें बेसिकली हाँ, तो अब इस रिसर्च पेपर पे आते हैं कि इस रिसर्च पेपर में जैसे कि ये तीन है ना, इन्होंने क्या कर रखा है कि एक तो नॉर्मल जो हमारा concrete होता है, reinforcement के साथ जो concrete होता है उसका design कर रखा है, और उसी के रिस्पेक्ट में उसी concrete में क्या किया है, आई सेक्शन को इनकास्ट किया गया है और फिर उसका एनालिसिस किया गया है, और वो भी दो तरह से किए गए हैं। आगे हम देखते हैं। जैसे कि इन्होंने पहले डिस्क्रिप्शन दे रखा है, देखिए क्या है कि इन्होंने एक F C, F E C बनाया है, एक आर सी कॉलम बनाया है जिस पे एक्सियल लोड का एनालिसिस किया है, ठीक है। इसके बाद इसमें दो तरह के concrete यूज़ किए गए हैं, एक जिसका स्ट्रेंथ है हमारा 26 एम पी ए और दूसरे का 42, मतलब हाई स्ट्रेंथ और नॉर्मल स्ट्रेंथ वाले concrete, ठीक है। इसके ज्योमेट्रिक प्रॉपर्टीज़ दे रखे हैं और ये साइज़ वगैरह सब कुछ दे रखे हैं। मैं मैं चाहूँगा कि ये सारी चीज़ें आप खुद से पढ़ें ताकि आपको एक तरह से हैबिट बनेगा कि आप पढ़ना कैसे है और डिटेल्स आप कैसे ग्रैब करते हैं। और इन डिटेल्स को मैं फर्दर क्या होगा कि आगे जब ABAQUS का सॉफ्टवेयर में यूज़ करेंगे तो यही डिटेल्स हमें यूज़ करना है, तो वहाँ पे भी हेल्प मिल जाएगा। तो हमें ये देखना है, ठीक है। अब अब क्या है कि इन्होंने देखिए, इन्होंने क्या कर रखा है, इस तरह का कॉलम बना रखा है। पहले आप प्लान देख लीजिए, ये एक तरह का एलिवेशन देखा है और ये एक प्लान है। तो इस तरह का कॉलम बना रखा है जिसमें कि एक तो सिर्फ reinforcement है, एक ये आई सेक्शन के साथ है, ठीक है। तो दो तरह के बना रखे हैं। अब इसका डिटेल्स इन्होंने कैसे लिया, फर्स्ट थिंग फर्स्ट इन्होंने क्या किया, एक्सपेरिमेंट एनालिसिस किया और फिर उसको जो है ना ABAQUS में भी एनालिसिस किया, ठीक है। तो अब क्या है कि इन्होंने कैसे लिया है, आई से आई से स्ट्रक्चर स्टील लिया है जिसके ऊपर टेंसाइल स्ट्रेंथ का एनालिसिस इन्होंने यूटीएम मशीन के द्वारा किया है।
और इसके बाद उसका स्ट्रेंथ निकाला है, ठीक है। सिमिलर वे में इन्होंने reinforcement को भी लिया, उसका भी स्ट्रेंथ निकाला और वो सारे जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो कैसे निकाला आप इसमें डिटेल में पढ़ सकते हैं। वो सारे जो प्रॉपर्टीज़ है ये टेबल थर्ड में दे रखे हैं। जैसे स्टील reinforcement लिया, उसका इन्होंने स्ट्रेस, यील्ड स्ट्रेस निकाला, अल्टीमेट स्ट्रेस निकाला, इलास्टिक मॉडल्स ने, ये यूटीएम की मद-, मशीन की मदद से ईजिली आपको ग्राफ प्लॉट करके निकल जाता है। तो ये तीनों चीज़ अल्टीमेट स्ट्रेंथ निकाला, इन्होंने तीन डिफरेंट मटेरियल लिए और फिर उसका मीन वैल्यू निकाला। तो हम जो ABAQUS में यूज़ करेंगे ये मीन वाला जो हमारा वैल्यू है ये यूज़ करेंगे। इसको अब कैसे यूज़ करना है ये हम आगे जानते जाएंगे, ठीक है। और ये हो गया एट एम एम जो कि हमारे स्टीरप्स होंगे, और जो ये बारह एम एम है उसका ये डिटेल्स निकले, ठीक है, एनालिसिस के बाद। और सेम वे में जब इन्होंने स्टील प्लेट जो है हमारा उसका निकाला टू फिफ्टी अल्टीमेट स्ट्रेंथ एंड ये सारे चीज़ निकले जो हमारे सेक्शन है, ठीक है। इन्होंने ये जो एक्सपेरिमेंट एनालिसिस किया उसका डायग्राम दे रखा है। और अगर ऊपर देखे होंगे आपने अभी टेबल टू में, तो ये बेसिकली इन्होंने दे रखा है टेबल वन और टू में कि ये दो तरह के इन्होंने स्पेसिमेन design किए हैं, जिसके अंदर ये आई सेक्शन है और ये 26 एम पी ए के लिए, ये 42 एम पी ए के लिए है और ये सारा design किया गया है। तो हम इसमें से क्या करेंगे, किसी एक को design करेंगे, क्योंकि हम ये वीडियो कंपोजिट पे बना रहे हैं तो हम आरसी वाला क्योंकि हमने पहले भी वीडियोस में कर रखा है, तो हम क्या करेंगे कि ये F E C I S M B one या फिर F E C I S M B two, ये दो जो है इनमें से किसी एक को design करके देखेंगे और उसके जो रिजल्ट आएंगे वो हमारे से मैच होने चाहिए। एग्जैक्टली तो मैच नहीं होगा क्योंकि कुछ फैक्टर्स मिस हो जाता है। अगर हमने एग्जैक्ट फैक्टर ले लिया तो हमारा रिजल्ट एग्जैक्ट सेम आएगा, लेकिन कुछ कंप्यूटर अपने सिस्टम का भी होता है कि कुछ कंप्यूटेशन वगैरह जो है ना कुछ एरर आ सकते हैं, तो वो कुछ वैल्यूज़ ऊपर नीचे हो जाती हैं, लेकिन overall near about same answer आना चाहिए हमारा, ठीक है। तभी हम उसको वैलिडेट कर सकते हैं कि हाँ हमारा मेथड और इनका मेथड जो है ना सेम है, तो वो कर सकते हैं। हमारा मेनली क्या ऑब्जेक्टिव होता है वैलिडेशन का? वैलिडेशन का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि खुद को और सामने वाले को, जैसे हम अपना रिसर्च पेपर हमने रिसर्च कर लिया तो हमें खुद में कैसे पता चलेगा हमारा आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो हम क्या करते हैं, किसी एक रेफरेंस पेपर को लेते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं। अगर उनका रिजल्ट हमारे रिजल्ट सेम आता है तो एक तरह से कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है कि नहीं, हमने जो वर्क किया है, हमने जो डेटाज दिए हैं, हमने जो एनालिसिस किया है वो सही है हमारा, यानी आगे जो हम वर्क करने वाले हैं वो भी सही है। सेम जो इन्फॉर्मेशन है वो सामने वाले को भी जाता है जब हम अपना रिसर्च पेपर पब्लिश करते हैं या थीसिस लिखते हैं, तो सामने वाले को भी जाता है कि हाँ इन्होंने एक वैलिडेशन का प्रोसेस किया है, जिससे कि ये तो कंफर्म है कि जो सामने वाला वर्क कर रहा है वो जेन्युइन है, उन्होंने सही से कर रखा है, ठीक है। तो ये सारे डेटास को लेकर के हम प्रॉपर्टीज़ बिल्ड करेंगे और ये करेंगे।
इस मैं चाहूँगा कि आप ये रिसर्च पेपर एक बार खुद से पढ़ो, ठीक है। इसमें आपको वेरियस डेटाज मिल जाएंगे कि कहाँ कौन सा टाइप यूज़ करना है किस स्ट्रक्चर का, एंड डेंसिटी वगैरह सारे चीज़ इन्होंने दे रखे हैं, लोडिंग वगैरह कैसे अप्लाई किया है वो सारे चीज़ इन्होंने देख रखे हैं, मैशिंग वगैरह कैसे यूज़ किया हुआ है। तो एक तरह से सारा ओवरऑल इन्होंने दे रखा है कि ABAQUS में हम यूज़ कैसे करते हैं। मैं तो बस यहाँ बताने के लिए हूँ, लेकिन इस पेपर में कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। लास्टली हमें क्या मिल जाएगा एक तरह से, जैसे कि आई अगर हम ये बनाते हैं तो हमें क्या है कि मेरा जो रिज़ल्ट आएगा वो लोड आएगा 1065, या फिर और जो लेटरल डिफॉर्मेशन है इनका 4 mm के आसपास होगा। तो हम देखेंगे कि क्या पता हमारा रिज़ल्ट इसके आसपास आ भी रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। इन्होंने ग्राफ वगैरह प्लॉट करके रिज़ल्ट दे रखा है, तो ये है। तो मैं बोलूँगा एक बार आप अपने तरफ से ये रिसर्च पेपर को खुद से पढ़ें, मैं इसे अपने Telegram चैनल पे डाल दूँगा, ठीक है। और ये पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा कि कैसे हम वर्क करते हैं composite column के लिए। तो बेसिकली इस वीडियो से आपको समझ में आया होगा अभी तक कि composite column क्या होता है और हम इस पेपर के कौन-कौन से डेटाज यूज़ करने वाले हैं। तो आप इस तरह से बने रहिए हमारे साथ, और इस अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन कुछ इन्फॉर्मेशन गेन किया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं तो यहाँ फ्री में हूँ, आपको, आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे सहायता करने के लिए क्या कर सकते हैं, एक सब्सक्राइब का बटन दबा सकते हैं या लाइक बटन दबा सकते हैं, तो वो कर दीजिए। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू और कीप लर्निंग।